नमस्कार प्रिय दर्शकों, Knowledge Conch चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम धार्मिक और साहित्यिक इतिहास की सबसे रहस्यमय शख्सियतों में से एक लूसिफ़ेर का पता लगाने के लिए एक आकर्षक यात्रा पर निकल रहे हैं। इस चरित्र की जटिलताओं को समझने के लिए हमसे जुड़ें, जो दैवीय और शैतानी दोनों गुणों का प्रतीक है। सुबह का तारा लूसिफ़ेर, जिसे अक्सर मॉर्निंग स्टार या लाइट ब्रिंगर के रूप में जाना जाता है, मूल रूप से शुक्र ग्रह का प्रतीक है जब ये सुबह के आकाश में सबसे चमकीले स्टार के रूप में दिखाई देता है। ये खगोलीय संघ लूसिफ़ेर को सुंदरता, ज्ञान के प्रतीक के रूप में चित्रित करता है और एक नए दिन का अग्रदूत। लूसिफ़ेर शुक्र ग्रह की सुबह की उपस्थिति का लैटिन नाम है। ये ग्रीक नामों फॉस्फोरस, प्रकाश लाने वाला, और ईस्फोरस, भोर लाने वाला, से मेल खाता है। इकाई का लैटिन नाम बाद में शैतान के नाम के रूप में ईसाई धर्म में शामिल कर लिया गया। ईसाई धर्मशास्त्र में शैतान के नाम के रूप में अंग्रेजी में अधिक सामान्य अर्थ लूसिफ़ेर, बाइबल के किंग जेम्स संस्करण में दिए गए यशायाह में हिब्रू शब्द हेल का अनुवाद है। ग्रीको ROMAN सभ्यता में इसे अक्सर मानवीकृत किया जाता था और भगवान माना जाता था और कुछ संस्करणों में इसे अरोरा, डॉन का पुत्र माना जाता था। धार्मिक ग्रंथों में लूसिफ़ेर एक दिव्य प्राणी से बुराई से जुड़ी आकृति में लूसिफ़ेर का परिवर्तन ईसाई बाइबल में सबसे प्रमुखता से चित्रित किया गया है। यशायाह की पुस्तक में एक मार्ग सुबह के बेटे लूसिफ़ेर के पतन का उल्लेख करता है, जिसे कई लोग मानते हैं एक स्वर्गीय विद्रोह का रूपक विवरण। ROMAN लोक कथाओं में लूसिफ़ेर लैटिन में प्रकाश लाने वाला शुक्र ग्रह का नाम था, हालांकि इसे अक्सर मशाल लिए हुए एक पुरुष आकृति के रूप में चित्रित किया गया था। इस ग्रह का ग्रीक नाम विभिन्न प्रकार से फॉस्फोरस, जिसका अर्थ प्रकाश लाने वाला भी है, या हेस्फोरोस, जिसका अर्थ है भोर लाने वाला था। लूसिफ़ेर को ऑरोरा और सिफिलिस का प्रसिद्ध पुत्र और सेयक्स का पिता कहा जाता था। लूसिफ़ेर की मां अरोरा अन्य संस्कृतियों की देवियों से मेल खाती है। अरोरा नाम वैदिक देवी उषास, लिथुआनियाई देवी औश्रिन और ग्रीक देवी इयोस के नाम से जुड़ा है। ये तीनों भोर की देवी भी हैं। साहित्य और संस्कृति में लूसिफ़ेर। लूसिफ़ेर के चरित्र ने अनगिनत लेखकों, कलाकारों और फिल्म निर्माताओं को प्रेरित किया है। जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट से लेकर नील गैमन की the Sandman तक लूसिफ़ेर को एक जटिल और बहुआयामी चरित्र के रूप में खोजा गया है, जो अधिकार, स्वतंत्र इच्छा और अच्छे की प्रकृति पर सवाल उठाता है। और दुष्ट शैतान व्यक्तित्व। समय के साथ लूसिफ़ेर ईसाई धर्मशास्त्र में शैतान या शैतान का पर्याय बन गया। इस परिवर्तन ने उसे परम प्रतिपक्षी, बुराई का अवतार और नर्क के शासक के रूप में चित्रित किया। शैतानी लूसिफ़ेर को अक्सर सींग, एक कांटेदार पूंछ और के साथ चित्रित किया जाता है।
एक पिचकारी। ईसाई धर्म में शैतान बुराई का अवतार है जिसने स्वयं भगवान के बराबर बनने की कोशिश में भगवान के खिलाफ विद्रोह किया। उन्हें एक गिरे हुए देवदूत के रूप में दर्शाया गया है, जिसे समय की शुरुआत में भगवान द्वारा भौतिक दुनिया बनाने से पहले स्वर्ग से निष्कासित कर दिया गया था, और वह लगातार भगवान के विरोध में है। वॉचर्स की पुस्तक से पूर्व ईसाई हिब्रू विचार, जिसके अनुसार मानव महिलाओं को गर्भवती करने वाले स्वर्गदूतों को स्वर्ग से बाहर निकाल दिया गया था। एक उभरते सितारे का बेबीलोनियन हिब्रू मिथक एक स्वर्गीय प्राणी के अवतार के रूप में, जिसे देवताओं के उच्च स्तरों पर चढ़ने के प्रयास के लिए नीचे फेंक दिया गया था, बाइबल में भी पाया जाता है। लूसिफेर का द्वैत। लूसिफेर का द्वंद्व मानव कहानी कहने और प्रतीकवाद की जटिलता का एक प्रमाण है। वो प्रकाश और अंधकार, अच्छाई और बुराई और उनके बीच की धुंधली रेखाओं के बीच सदियों पुराने संघर्ष का प्रतिनिधित्व करता है। ये द्वंद्व हमारी कल्पनाओं को मोहित करता रहता है। हनोक की पुस्तक, जिसका अनुमान लगभग 300-200 ईसा पूर्व से लेकर 100 बीसी तक का है, स्वर्गदूतों के एक समूह के बारे में बताती है जिन्हें वॉचर्स कहा जाता है। वॉचर्स को मानव महिलाओं से प्यार हो गया और वे उनके साथ संभोग करने के लिए पृथ्वी पर उतरे, जिसके परिणामस्वरूप विशाल संतानें हुई। पृथ्वी पर ये गिरे हुए स्वर्गदूत आगे स्वर्ग के रहस्य जैसे युद्ध कला, लोहारगिरी और जादू टोना सिखाते हैं। अहंकार को आत्मदेवता में चरम पर पहुंचने वाला एक बड़ा पाप मानते हुए लूसिफेर हेलेल शैतान का आदर्श बन गया। प्रारंभिक मध्ययुगीन ईसाई धर्म लूसिफेर और शैतान के बीच काफी भिन्न था। जबकि लूसिफेर शैतान के रूप में नरक में कैद है, शैतान अपने जागीरदार के रूप में लूसिफेर की इच्छाओं को क्रियान्वित करता है। हिप्पो की ऑगस्टीन की कृति सिविटास देई, पांचवीं शताब्दी, कैथोलिक चर्च सहित पश्चिमी दानवशास्त्र का प्रमुख मत बन गई। ऑगस्टीन के लिए शैतान का विद्रोह बुराई का पहला और अंतिम कारण था। इसके द्वारा उन्होंने शैतान के पतन के बारे में कुछ प्रारंभिक शिक्षाओं को खारिज कर दिया जब दुनिया पहले ही बन चुकी थी। इसके अलावा ऑगस्टाइन ने इस विचार को खारिज कर दिया कि ईर्ष्या पहला पाप हो सकता है, जैसा कि कुछ प्रारंभिक ईसाइयों का मानना था। खजाने की गुफा जैसे स्रोतों से स्पष्ट है जिसमें शैतान गिर गया है क्योंकि वह मनुष्यों से ईर्ष्या करता है और एडम के सामने खुद को झुकाने से इनकार कर देता है। गर्व के बाद से दूसरों और भगवान से अधिक खुद को प्यार करना। ईर्ष्यालु होना आवश्यक है, दूसरों की खुशी के लिए नफरत। उनका तर्क है कि बुराई सबसे पहले लूसिफेर की स्वतंत्र इच्छा से अस्तित्व में आई। लूसिफेर का भगवान का सिंहासन लेने का प्रयास स्वर्ग के द्वार पर हमला नहीं है, बल्कि एकांतवाद की ओर एक मोड़ है जिसमें शैतान अपनी दुनिया में भगवान बन जाता है। जब बाबेल के राजा ने यशायाह में अपना वाक्यांश बोला, तो वह शैतानों के मुखिया लूसिफेर की आत्मा के माध्यम से बोल रहा था। उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि जो कोई भी ईश्वर से दूर हो जाता है वह लूसिफेर के शरीर के भीतर है और शैतान है, अभिमान के घातक पाप के साथ लूसिफेर।
निष्कर्ष। जैसे ही हम लूसिफ़ेर की अपनी खोज समाप्त करते हैं, हमने एक खगोलीय प्राणी के विद्रोह, प्रलोभन और विरोधी ताकतों के बीच शाश्वत संघर्ष के प्रतीक में परिवर्तन की झलक देखी है। लूसिफ़ेर की कहानी हमें याद दिलाती है कि सबसे रहस्यमय आंकड़े भी गहन अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकते हैं मानवीय स्थिति। इस ज्ञानवर्धक यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद।